साथियों, लेकिन आपको यह जानकर खुशी होगी कि पूरे भारत में अनेक लोग हैं जिने ज्ञान के प्रसार से अपार खुशी मिलती हैं। ये वो लोग हैं जो हमेशा इस बात के लिए तकपर रहते हैं कि हर कोई पढ़ने के लिए प्रेरीत हो। मद्द प्रदेश के सिंग्रोली की सिक्षिका उशा दुबेजी ने तो स्कूटी को ही मोबाईल लाइबरेरी में बदल दिया है। वे प्रती दिन अपने चलते फिरते पुस्तकाले के सार किसी न किसी गाउं में पहुँच जाती हैं। और वहां बच्चों को पढ़ाती हैं। बच्चे उन्हें प्यार से किताबों वाली दीदी कहकर बुलाते हैं। इस साल अगस्त में अरुनाचल पदेश के निर्जूली के रायो विलेज में एक सेल्फ हेल्फ लाइबरेरी बनाई गया है। दरसल यहां की मीना गुरुम और दिवां होसाई को जब पता चला गया कि कस्बे में कोई लाइबरेरी नहीं है तो उन्होंने इसकी फंडिंग के लिए हाथ बढ़ाया। आपको यह जानकर हैरानी होगी किस लाइबरेरी के लिए कोई मेंबर्शिप फी नहीं है। कोई भी व्यक्ति दो हफ्ते के लिए किताब ले जा सकता है। पढ़ने के बाद उससे वापिस करना होता है। यह लाइबरेरी सातों दिन 2400 घंटे खुली रहती है। आस पढ़ोस के अभीभावक यह देखकर काफी खुश हैं तो उनके बच्चे किताब पढ़ने में जुटे हैं। खास कर उस समय जब स्कूलों ने भी ओनलाइन क्लासे शुरू कर दी हैं। वहीं चंडिगर में एक NGO चलाने वाले संदिप कुमार जी ने एक मीनी वेन में मोबाईल लाइबरेरी बनाई हैं। इसके माध्यम से गरीब बच्चों को पढ़ने के लिए मुप्त में बूख्सी दी जाती हैं। इसके साथ ही गुजरात के भावनकर की भी दो संस्दाओं के बारे में जानता हूँ जो बहतरिन कारे कर रही हैं। उनमें से एक है विकास वर्तुल ट्रस्ट। ये संस्था प्रतियोगी परिक्षाओं के तयारी करने वाले विद्यार्थों के लिए बहुत मददगार है। यह ट्रस 1975 से काम कर रहा है और यह 5000 पुस्तकों के साथ 140 से अधिक मेगेजिन उपलब्द कराता है ऐसी एक समस्ता पुस्तक परभ है यह इनोवेटिव प्रोजेक्ट है जो साहितिक पुस्तकों के साथ ही दूसरी किताबे निशुल के उपलब्द कराते हैं इस लाइबरेरी मे अध्यात्मिक, आयुर्वेदिक उप्चार और कई अन्य विश्यों से संब्दित पुस्तके भी शामिल है एधि आपको इस तरह की और प्रयासों के बारे में कुछ पता है तो मेरा आग्रह है कि आप उसे सोशल मीडिया पर जरूर साजा करें यह उधारन पुस्तक पढ़न यह पुस्तकाले खोलने तक ही सिमित नहीं है बलकि यह उस नए भारत की भावना का भी प्रतीख है जिसमें समाज के विकास के लिए हर क्षेत्र और हर तपके के लोग नएने और इनोवेटिव तरीके अपना रहे हैं गीता में कहा गया है नहीं ज्याने स्रदुषम पवित्र मिह विद्देते हैं अर्थात ज्यान के समाग समसार में कुछ भी पवित्र नहीं है मैं ज्यान का प्रसार करने वाले ऐसे नेक प्रयास करने वाले सभी महनुफाओं का रदय से अभिनंदन करता हूँ